नमस्कार, प्रणाम, जय जिनेंद्र। मैं Satish Jain from Rohini Astro Vastu में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। हर बार की तरह हम लोग एक नए टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, numerology. क्योंकि ज्योतिष का जो सागर है इतना बड़ा है कि जितने टॉपिक हम लोग बताएंगे उतने कम है कि ऑस्ट्रो है, वास्तु है, टैरोट है। तो आज हम लोग बात करेंगे numerology की। जनरली बहुत से लोगों के पास पत्रिकाएं नहीं रहती, पर हाँ उनको अपना बर्थडे जरूर याद रहता है कि मेरा बर्थडे ये है, दस है, बारह है, जो भी है। तो ऐसी क्या चीज़ की जाए कि numerology की मदद से हम लोग सक्सेस हो, हमारी कार्य सिद्धि हो, हमें सफलता मिले। तो ये जो हमारा वीडियो है एकदम छोटा सा वीडियो है पर बहुत इफेक्टिव वीडियो है। तो पहले तो हम लोग बात करेंगे कि जिन लोगों की बर्थ डेट एक है, दस है, उन्नीस है, अट्ठाईस है, मीन्स एक टोटल आती है, उन लोगों को ऐसा क्या किया जाए कि ताकि वो सक्सेस हो। तो बहुत सिंपल फंडा है कि जिन लोगों की बर्थ डेट एक है, दस है, उन्नीस है, अट्ठाईस है, यानी एक टोटल आती है, इस डेट पे जन्मे हुए व्यक्ति को ओम सूर्याय नमः का जाप करते हैं एक की संख्या में, यानी एक बार, उन्नीस बार, दस बार, अट्ठाईस बार, तो उनको सफलता जरूर मिलती है। और इसका जाप करना है ओम सूर्याय नमः, जिनका मूलांक एक है। अभी हम लोग बात करेंगे मूलांक दो। मूलांक दो यानी दो नंबर, ग्यारह नंबर, बीस नंबर। जिस जो व्यक्ति इस डेट पे जन्मा हो उनको चंद्रमा का ध्यान करना है, ओम चंद्राय नमः का जाप करना है। ये जो व्यक्ति जब चंद्र का जाप करते हैं तो उनका चंद्र पावरफुल होता है और उनको सफलता मिलती है। हम लोग बात करेंगे नंबर तीन। तीन यानी गुरु का आंकड़ा। तीन नंबर यानी तीन नंबर आता है, बारह नंबर आता है, इक्कीस नंबर आता है और तीस नंबर आता है। ये चार बर्थ डेट वाले, जो ये चार नंबर वाले, जो तीन नंबर वाले हैं कि जिनकी बर्थ डेट तीन है, वो लोग पीले कलर का तिलक लगाते हैं और ओम गुरुवे नमः का जाप करते हैं या किसी सदगुरु को अपना गुरु मानते हैं तो उनको सफलता निश्चित ही मिलती है। अभी बारी आती है नंबर चार की। जिनका जन्म चार नंबर है यानी चार पे हुआ है, बाईस पे हुआ है या फिर थर्टी वन को हुआ है, यानी टोटल चार आती है। तो ये जो चार नंबर वाले हैं जिनका मूलांक चार है, वो राहु का जाप करते हैं कि ओम राहवे नमः, और किसी बूढ़े लोग, अपंग लोगों की सेवा करते हैं तो उनको सफलता निश्चित मिलती है। अब हम लोग बात करेंगे नंबर पाँच, जिनकी जन्म तारीख यानी जिनकी बर्थडे पाँच है, चौदह है, तेईस है, ऐसे लोगों का जो बुध है पावर होता है, बुध उनके लीड करता है, तो वो ओम बुधाय नमः का जाप करते हैं और हरे घास का चारा गायों को खिलाते हैं तो उनको सफलता निश्चित मिलती है। अभी बात करेंगे हम लोग छः तारीख, जिनकी बर्थडे छः है, छः नंबर आपको तो मालूम है शुक्र का है, पंद्रह है, चौबीस है, जिनकी टोटल छः आ रही है, इसको लकी नंबर भी कहा जाता है चौबीस नंबर को भी। तो जिनकी बर्थडे छः है वो कोई देवी की आराधना करते हैं, कोई देवी के मंदिर में जाके सफ़ेद कलर की चीज़ें चढ़ाते हैं तो उनको सफलता निश्चित मिलती है। आगे बात करते हैं हम लोग नंबर सात की। सात नंबर केतु का बोलते हैं, जिसको स्पिरिचुअलिटी अंक भी बोलते हैं। सात नंबर यानी सात तारीख जिनका जन्म है, सोलह तारीख जिनका जन्म है और पच्चीस तारीख को जिनका जन्म है, तो ऐसे व्यक्ति कोई आश्रम में अपनी सेवाएं देता है, सेवा यानी पैसे से भी नहीं, आप तन मन और धन से कोई आश्रम में सेवा देता है तो उनको सफलता निश्चित मिलती है। अभी बारी आती है नंबर आठ की। आठ नंबर शनि प्रधान नंबर है, जिनका जन्म आठ तारीख को हुआ है, सत्रह तारीख को हुआ है या छब्बीस तारीख को हुआ है। ऐसे व्यक्ति जो लूले लंगड़े अपाहिज लोग हैं, इनको कुछ खाने का दान करते हैं तो उनको सफलता जरूर मिलती है। तो हम लोग बात करते हैं एक से आठ नंबर तक तो बात की, अभी बात आती है नौ नंबर, क्योंकि numerology में एक से नौ नंबर है, जीरो को वैल्यू नहीं है। एक से नौ नंबर जो नौ ग्रहों को रूल करते हैं प्लैनेट, उसकी बात करते हैं। नौ नंबर, नौ नंबर लगभग मंगल का आंकड़ा बोलते हैं, यानी हर कार्य सिद्धि में मंगल ही हो, हर कार्य मंगलमय हो, तो मंगल का आंकड़ा बोलते हैं कि जिनकी बर्थडे नौ तारीख है, अठारह तारीख है, सत्ताईस तारीख है, ऐसे व्यक्ति जब कोई गुड़ का दान देते हैं, मंगलाय नमः का जाप करते हैं तो उनको सफलता जरूर मिलती है। ये तो हो गई आपके मूलांक की बात। हम लोग जो भाग्यांक है उसके बारे में भी एक अच्छा सा वीडियो बनाएंगे, पर जब आप मैंने जो बताया मार्ग पे आप उपाय करेंगे तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद, धन्यवाद।